सूजी के इतने टेस्टी लड्डू कि एक बार खाओगे तो बार बार खाने का मन करेगा और सॉफ्ट, इतने सॉफ्ट कि मुँह में लेते ही घुल जाएँगे। और इस तरह से बनाए गए लड्डू एकदम परफेक्ट बनेंगे। मार्केट के लड्डू भी आपको इसके आगे फेल लगेंगे। और बनाने में तो इतना आसान कि जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इसे अपने घर पर आसानी से झटपट बना सकते हैं, बिना किसी झंझट के मिनटों में बन जाता है। आप इसे किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं। इस तरह से एकदम परफेक्ट लड्डू बनेंगे ये। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको गैस पर एक कढ़ाई लेनी है और इसमें हम ऐड करेंगे एक कप घी। मैंने यहाँ पर ये बाउल लिया हुआ है। अब आपको इसी बाउल से सभी मेज़रमेंट लेने हैं। आप इस तरह से कोई भी बर्तन ले सकते हैं एक कप के अकॉर्डिंग। इसमें हम ऐड करेंगे दो कप सूजी, जो मैंने एक कप घी लिया था उसका डबल मैं इसमें सूजी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो कम घी में भी ये लड्डू बना सकते हैं, क्योंकि जो सूजी होती है वो पकने के बाद सारा घी छोड़ देती है। तो आप इस रेसिपी को कम घी में भी बना सकते हैं। और सूजी ऐड करने के बाद आपको इसे घी में अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भून लेना है। और ध्यान रहे आपको घी के गर्म हो जाने के बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। लो फ्लेम पर हम इसे इस तरह से चलाते हुए भूनेंगे और आपको इसे तब तक भूनना है लो फ्लेम पर जब तक कि ये जो सूजी है वो अच्छे से भुन ना जाए। गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखते हुए ही भुनेंगे जिससे सूजी अच्छे से पकेगी और जब ये पक जाएगी तो ये घी छोड़ देगी और इसका जो कलर है वो भी हल्का चेंज हो जाएगा और इसमें पकने की खुशबू भी आने लगेगी। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं और इसे तब तक आपको लगातार चलाते हुए पका लेना है, भुन लेना है। और सूजी को कुछ देर तक घी में भून लेने के बाद आप देख पा रहे हैं जो ये सूजी है वो अच्छे से भुन गई है, इसका कलर भी चेंज हो गया है, इसमें पकने की खुशबू भी आने लगी है और इसने घी भी छोड़ दिया है। इस स्टेज पर आपको इसमें ऐड करनी है एक कप दूध की मलाई। मैंने यहाँ पर फ्रेश दूध की मलाई ली है जो आपको इजीली अपने घर पर मिल जाती है, सभी के घर में मिल जाती है। इसे आपको सूजी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। मलाई डालने के बाद आप चाहें तो इसमें मावा भी ना डालें, मलाई मावा का काम कर जाती है और जो ये मलाई है वो थोड़ी लिक्विड होती है, इसलिए सूजी जो है वो ऑब्ज़र्व कर लेती है इस मॉइस्चर को और एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। इस तरह से आपके लड्डू एकदम सॉफ्ट बनेंगे। तो इस मलाई को आपको एक से दो मिनट के लिए इस तरह से मिक्स कर लेना है और गैस के फ्लेम को आपको लो ही रखना है। एक से दो मिनट तक हमने इसे और पका लिया है सूजी में मलाई डालने के बाद, जिससे मलाई भी इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है और सूजी का टेक्सचर आप देख पा रहे हैं कितनी सॉफ्ट हो गई है। सूजी ने सारा मॉइस्चर ऑब्जर्व कर लिया है। अब आपको इसमें ऐड करनी है ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर काजू, बादाम, पिस्ता छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाले हैं। खूब सारे ड्राई फ्रूट डाले हैं जिससे टेस्ट अच्छा आएगा। जब बीच बीच में सूजी के लड्डू में ड्राई फ्रूट आते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। इन सभी ड्राई फ्रूट को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक चम्मच भर करके फ्रेश कूटी हुई इलायची ऐड कर लेंगे। इलायची को मैंने दरदरा ही कूटा है जिससे इलायची का भी अच्छे से फ्लेवर भी आ जाए और टेस्ट भी अच्छा आए।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसमें हम ऐड कर लेंगे थोड़ा सा नारियल का बुरादा, जिससे इन लड्डू का टेस्ट जो है वो और भी बढ़ जाएगा और भी अच्छा टेक्सचर हो जाएगा इन लड्डू का। नारियल का बुरादा ऐड करने के तुरंत बाद ही आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और गरम कढ़ाई में ही इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे हम। गरम कढ़ाई में हमने इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। अब हम इस मिक्सचर को एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। और ये देखिए, पूरा मिक्सचर मैंने इस थाली में निकाल लिया है। इसे हम साइड रख देते हैं और इसी कढ़ाई में हम इसके लिए चाशनी बनाएँगे। तो इस कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ चीनी। हमने दो कप सूजी ली थी तो मैं यहाँ पर वन एंड हाफ़ कप चीनी ले रही हूँ। ये एकदम परफेक्ट मीठा है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप इसमें दो कप और आपको थोड़ा कम मीठा पसंद है तो आप इसमें एक कप चीनी भी डाल सकते हैं। चीनी का आधा आपको इसमें पानी ऐड कर लेना है तो मैं यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। फुल फ्लेम पर इसे इस तरह से लगातार चलाते हुए मेल्ट होने तक पका लेंगे। कुछ देर के बाद जब ये मेल्ट हो जाती है, ये चाशनी बन जाती है, तब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे हम एक मिनट तक और पकाएँगे। पूरा पूरा एक मिनट ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाएँगे, जिससे चीनी एकदम अच्छे से मेल्ट हो जाए। और एक मिनट तक पकाने के बाद ये जो चाशनी है वो रेडी हो गई है। ये देखिए चाशनी में चीनी एकदम अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसे आपको हल्का ठंडा कर लेना है। और कुछ देर के बाद जब आपकी चाशनी हल्की ठंडी हो जाती है तब आपको इसमें ऐड कर लेना है। जो सूजी का मिक्सचर हमने पहले बना करके रेडी किया था वो हम इसमें ऐड कर लेंगे और चाशनी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाशनी को सूजी में अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसे हम कुछ देर के लिए सेट होने के लिए रखेंगे ताकि सूजी चाशनी को अपने अंदर अच्छे से ऑब्ज़र्व कर पाए, जिससे आपके लड्डू सॉफ्ट बनेंगे। और ये जब मिक्सचर एकदम अच्छे से ठंडा हो जाएगा और ठंडा होने के बाद जब आप इसके लड्डू बनाएँगे तब ये एकदम सॉफ्ट लड्डू बनेंगे, एकदम मार्केट जैसे। अगर आप इसके गरम गरम मिक्सचर के लड्डू बना लेंगे तो एकदम टाइट लड्डू हो जाएँगे। तो ध्यान रखिएगा, आप इसे ठंडा करके ही इसके लड्डू बनाएँ। और एक से दो घंटे के बाद जब ये आपका मिक्सचर एकदम पूरी तरीके से ठंडा हो जाता है, एकदम अच्छे से सेट हो जाता है, सूजी सारी चाशनी ऑब्जर्व कर लेती है, तो आप देख पा रहे हैं इस तरह का ये मिक्सचर हो जाएगा, थोड़ा ड्राई हो जाएगा, लेकिन इसके आसानी से लड्डू बन जाएँगे क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट मिक्सचर है। अब आपको इसके लड्डू बना लेने हैं और अगर अभी भी आपका ये जो मिक्सचर है वो हल्का गर्म है तो आप इसे पूरी तरह से ठंडा कर लें, उसके बाद ही इसके लड्डू बनाएं।
तो अब हम इसके लड्डू बना लेते हैं। आप इसके किसी भी साइज़ और शेप में लड्डू बना सकते हैं। आप चाहें तो इसके मोदक भी बना सकते हैं। मोदक के सांचे में मिक्सचर डालें और आपका मोदक जो है वो बन जाएगा, बहुत ही आसानी से बन जाएगा। और आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं। जैसे आपको खाना पसंद है उस तरीके से आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। टेस्ट तो वही आना है और बहुत टेस्टी बनेगा ये। आप एक बार खाओगे तो बार बार खाने का मन करेगा, सभी को बहुत पसंद आएंगे। मैं आपको इसके लड्डू बना करके दिखा देती हूँ। आप देख पा रहे हैं कितनी आसानी से इसका लड्डू जो है वो बन रहा है। बहुत ही कम टाइम में बन जाएंगे ये लड्डू। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है ये मिक्सचर, इसलिए बहुत ही आसानी से ये लड्डू बन रहे हैं। सभी लड्डू हम इसी तरह से बना लेंगे। मैंने यहाँ पर छोटे मीडियम साइज़ के लड्डू बनाए हैं। फ्रेंड्स, एक बार मेरे कहने से आप इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई ज़रूर कर कर देखिएगा। यकीन मानिए आपको और आपके परिवार को बहुत पसंद आएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें इस रेसिपी को, ताकि वो इस तरह से ये लड्डू अपने घर पर बना सकें और टेस्टी भी बहुत बनते हैं। और इस रेसिपी से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपके हर डाउट को ज़रूर क्लियर करूँगी। एंड में मैं आपको जाते जाते इस लड्डू का टेक्सचर दिखा देती हूँ कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट ये लड्डू बने हैं। मुंह में लेते ही घुल जाएंगे। ये इतने ज़्यादा टेस्टी और सॉफ्ट लड्डू है कि कोई भी इसे आसानी से खा सकता है। तो आप इन टेस्टी और डिलीशियस मुंह में घुल जाने वाले सूजी के लड्डू का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।